Hello and welcome to Giriraj Himachal. Giriraj Himachal channel पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम अक्टूबर महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन हैं वो सब डिस्कस करेंगे। यह वीडियो चार पार्ट्स में होगी and this is part one of October month. इस वीडियो के अंत में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूंगा, उस क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, प्रदेश में मंडी संसदीय व तीन विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव कब आयोजित किए जाएंगे? When will the by-elections for Mandi parliamentary constituency and three assembly seats be held in the state? इस सवाल का सही जवाब रहेगा 30 अक्टूबर को उपचुनाव आयोजित किए जाएंगे मंडी संसदीय सीट के लिए और तीन अन्य विधानसभा सीटों के लिए। इस समय राज्य के मुख्य चुनाव अधिकारी कौन है? सी पाल रासू। तो ये आपको याद रखना है। प्रदेश के तीन विधानसभा क्षेत्रों जिसमें शिमला जिले के जुब्बल कोटखाई, कांगड़ा के फतेहपुर और सोलन जिले की अर्की सीटों के साथ मंडी संसदीय सीट पर उपचुनाव आगामी 30 अक्टूबर को आयोजित किया जा रहा है। गौर रहे कि मंडी संसदीय सीट भाजपा के सांसद रामस्वरूप शर्मा के आकस्मिक निधन के बाद खाली हो गई थी। इसी तरह सोलन जिले के अर्की विधानसभा सीट पूर्व मुख्यमंत्री श्री वीरभद्र सिंह की मृत्यु के उपरांत रिक्त हो गई थी। इसी तरह शिमला जिले की जुब्बल कोटखाई सीट पूर्व मंत्री तथा वर्तमान सरकार में मुख्य सचेतक रहे नरेंद्र बरगटा के देहांत के बाद खाली हुई थी। इसी तरह कांगड़ा जिले की फतेहपुर सीट पूर्व कांग्रेस सरकार में मंत्री रहे सुजान सिंह पठानिया के निधन के उपरांत खाली हुई है। इन सीटों पर 30 अक्टूबर को मतदान होगा और 2 नवंबर को मतगणना के साथ ही चुनाव परिणाम भी घोषित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर टू, अंतर्राष्ट्रीय कुल्लू दशहरा 2021 कब आयोजित किया गया? When was the international Kullu Dussehra 2021 held? इस सवाल का सही जवाब रहेगा 15 से 21 अक्टूबर के बीच अंतर्राष्ट्रीय कुल्लू दशहरा मनाया गया। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो गत दिनों मुख्यमंत्री श्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में कुल्लू दशहरा समिति की एक बैठक भी आयोजित हुई थी। इस बैठक में मुख्यमंत्री ने दशहरा उत्सव के लिए सभी तैयारियां समयबद्ध तरीके से पूर्ण करने के निर्देश दिए हैं। और हिमाचल प्रदेश के इस समय शिक्षा, भाषा, कला एवं संस्कृति मंत्री कौन है? श्री गोविंद सिंह ठाकुर। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में टूरिज्म त्रिगर्त कार्निवल का आयोजन कहाँ किया गया? Where was the tourism Trigarta carnival organised recently? इस सवाल का सही जवाब रहेगा धर्मशाला में। ठीक है, गवर्नमेंट कॉलेज धर्मशाला में 9 से 28 सितंबर के मध्य त्रिगर्त कार्निवल आयोजित किया गया। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रेरणा युवा जर्नलिस्ट 2020 अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? Who has been honoured with the Prerna young journalist 2020 award? इस सवाल का सही जवाब रहेगा पवन कुमार शर्मा। पिक्चर में आप देख पा रहे हैं पवन कुमार शर्मा जी को। केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर सतप्रकाश बंसल ने गवर्नमेंट कॉलेज धर्मशाला में आयोजित एक कार्यक्रम में दिव्य हिमाचल के पवन कुमार शर्मा को सम्मानित किया है। क्वेश्चन नंबर फाइव, मिंजर मेला मुख्यतः किस जिले में मनाया जाता है? In which district the Minjar Mela is mainly celebrated? Minjar Mela मनाया जाता है मुख्यतः चंबा जिले में। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। चंबा जिले की अगर बात की जाए तो यहाँ श्रावण माह में मनाए जाने वाले मेलों में मिंजर का नाम सबसे पहले आता है। इसकी ऐतिहासिक महत्ता के कारण ही इसे अंतर्राष्ट्रीय दर्जा प्रदान किया गया है। लोक साहित्य में भी इसका विशेष स्थान है। चंबा के चौगान में लगने वाला यह मेला श्रावण संक्रांति के दूसरे रविवार को शुरू होता है और एक सप्ताह तक ये चलता है। कहाँ लगता है ये मेला? चंबा के चौगान में। मेले के दौरान रघुवीर जी के साथ करीब 200 देवी देवता इसमें शिरकत करते हैं। Question number six, Kol dam परियोजना कितने मेगावाट क्षमता की है? How much capacity is of the Kol dam project? Picture में आप देख पा रहे हैं ये है कोल डैम प्रोजेक्ट और इसकी जो कैपेसिटी है वो है 800 मेगावाट की। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। देखिए इसमें टोटल चार यूनिट है और हर एक यूनिट की जो कैपेसिटी है वो 200 मेगावाट की है, तो टोटल हुआ इसमें 800 मेगावाट कैपेसिटी। और इसकी जो लोकेशन है वो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट और मंडी डिस्ट्रिक्ट में है। और इसकी जो कंस्ट्रक्शन शुरू हुई थी 2004 में और इसने काम करना शुरू कर दिया 2015 में। इसकी जो ओनर कंपनी है वो है एनटीपीसी लिमिटेड। तो Kol dam hydro power station commonly known as Kol dam is an embankment dam on the Sutlej river upstream of the Dehar power house. Sutlej नदी पर ये कोल डैम बना हुआ है, ठीक है। और बिलासपुर से 18 किलोमीटर दूर है, चंडीगढ़ मनाली हाईवे पे, near Barmana, Himachal Pradesh, India. The main purpose of the dam is hydro electric power generation and it will support an 800 megawatt power station. The dam was constructed by National Thermal Power Corporation. The foundation stone for the dam was laid on 5th of June 2000 by Prime Minister Atal Bihari Vajpayee ने इसका फाउंडेशन स्टोन रखा था 5 जून सन 2000 को। 14 जनवरी 2004 को main construction on the dam वो शुरू कर दी गई थी और due to the problems associated with the habitat and forest loss the project has been delayed. Question number seven, देश के पहले परमवीर चक्र विजेता मेजर सोमनाथ शर्मा हिमाचल प्रदेश के किस जिले से संबंधित थे? The country's first Paramvir Chakra winner Major Somnath Sharma belong to which district of Himachal Pradesh? इस सवाल का सही जवाब रहेगा कांगड़ा। मेजर सोमनाथ शर्मा कांगड़ा जिले से संबंध रखते थे। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट, छाबिया दर्रा हिमाचल के किन दो जिलों की सीमा पर स्थित है? Chhabia pass is situated on the border of which two district of Himachal?
छाबिया दर्रा चंबा और लाहौल स्पीति की सीमा पर स्थित है। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। छाबिया जो दर्रा है इसकी समुद्र तल से कुल ऊंचाई है 4934 मीटर। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन, भारतीय मानक ब्यूरो का क्षेत्रीय कार्यालय प्रदेश में कहाँ स्थित है? Where is the regional office of Bureau of Indian Standard located in the state? BIS का रीजनल ऑफिस परवाणु में लोकेटेड है। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। BIS की स्थापना हुई थी 23 दिसंबर 1986 को। हेडक्वार्टर इसका है मानक भवन पुरानी दिल्ली में। इसके जो डायरेक्टर जनरल है वो है प्रमोद कुमार तिवारी और इसकी पेरेंट एजेंसी है Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution. अब बात करते हैं परवाणु की। परवाणु आता है सोलन डिस्ट्रिक्ट के अंदर। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा परवाणु। ठीक है, तो इसका जो बॉर्डर लगता है हरियाणा के साथ, सोलन जिले का, पंजाब के साथ और हिमाचल प्रदेश के बिलासपुर, मंडी, शिमला और सिरमौर। तो हिमाचल प्रदेश के चार जिलों के साथ सोलन डिस्ट्रिक्ट सीमा शेयर करता है। क्वेश्चन नंबर टेन, श्रीखंड महादेव पर्वत किस जिले में स्थित है? In which district is Shrikhand Mahadev mountain located? Picture में आप देख पा रहे हैं श्रीखंड महादेव पर्वत को। यह कुल्लू जिले में स्थित है। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हाल ही में बैडमिंटन खिलाड़ी योगेश चौहान का चयन सीनियर वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप के लिए हुआ है। इनका संबंध किस जिले से है? Recently badminton player Yogesh Chauhan has been selected for the senior world badminton championship. He is related to which district? देखिए योगेश चौहान, इनका संबंध है सोलन जिले से। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। पिक्चर में आप देख पा रहे हैं योगेश चौहान को अलोंग विद सीएम, जिला सोलन के निवासी हैं, भारत का प्रतिनिधित्व करेंगे ये सीनियर वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप में। ये ये जो प्रतियोगिता है ये है आयोजित की जाएगी स्पेन के अंदर। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आप लोगों को याद रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। सीनियर वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप किस देश में आयोजित की जाएगी? स्पेन में। ठीक है, यह प्रतियोगिता 28 नवंबर से 4 दिसंबर 2021 तक आयोजित की जाएगी। क्वेश्चन नंबर 12, सतलुज जल विद्युत निगम वर्ष 2030 तक प्रदेश में कितना निवेश करने जा रहा है? How much investment is Satluj Jal Vidyut Nigam going to invest in the state by 2030? तेईस हजार करोड़ रुपए सतलुज जल विद्युत निगम प्रदेश में 2030 तक निवेश करने जा रहा है। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। सतलुज जल विद्युत निगम 2030 तक हिमाचल प्रदेश में तेईस हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगा। हमीरपुर में छियासठ मेगावाट की धोलासिद्ध और रामपुर में 210 मेगावाट की लुहरी स्टेज वन बिजली परियोजना में वर्ष 2025-26 तक उत्पादन कार्य शुरू हो जाएगा। इसके अलावा काजा में 880 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना का निर्माण कार्य भी सतलुज जल विद्युत निगम ही करेगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किसकी सहायता से हिमाचल प्रदेश में अटल आदर्श आवासीय विद्यालय बनाए जा रहे हैं? With whose help Atal Adarsh residential schools are being built in Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश में एशियन डेवलपमेंट बैंक की सहायता से अटल आदर्श आवासीय विद्यालय बनाए जा रहे हैं। प्रदेश में अब तक 26 अटल आदर्श आवासीय विद्यालय अधिसूचित हो चुके हैं और एक विद्यालय के निर्माण पर करीब 50 करोड़ रुपए खर्च होने प्रस्तावित है। यहाँ पर बात हुई है एशियन डेवलपमेंट बैंक की। इसकी स्थापना हुई थी 19 दिसंबर 1966 को और इसका जो पर्पज़ है, इसका जो पर्पज़ है वो है सोशल एंड इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको मनीला फिलीपींस में। इसके जो टोटल मेंबर का कंट्रीज हैं वो कितने हैं? 68। और प्रेसिडेंट कौन है? मस्तसुगु असाकावा। ठीक है, इतना आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 14, हिमाचल प्रदेश राज्य महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? Who is the present chairperson of Himachal Pradesh State Commission for Women? Picture में आप देख पा रहे हैं डॉक्टर डेजी ठाकुर को। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। इनको एक बार फिर से एक्सटेंशन मिला है, तीन साल का इनका कार्यकाल होता है। हिमाचल प्रदेश में महिलाओं के लिए राज्य महिला आयोग का गठन किया गया है, जिसमें एक अध्यक्ष के अतिरिक्त शिक्षाविदों, सामाजिक कार्यकर्ता, गैर सरकारी संगठनों, पर्यावरणविदों, न्यायविदों आदि में से तीन से चार नामित सदस्यों को शामिल किया जाता है। आयोग के जो उद्देश्य है वो क्या है? महिलाओं के उत्पीड़न को रोकना, दहेज प्रणाली का उन्मूलन, महिलाओं के संवैधानिक अधिकारों का संरक्षण, महिलाओं की शिकायतों का निवारण, बाधित महिलाओं के पुनर्वास, महिलाओं के बीच सामाजिक, कानूनी, संवैधानिक, स्वास्थ्य, आजीविका के बारे में जागरूकता पैदा करना, महिलाओं के उत्थान के लिए राज्य सरकार को सिफारिशें प्रस्तुत करना, ये राज्य महिला आयोग के उद्देश्य हैं। क्वेश्चन नंबर 15, हिमाचल के किस वैज्ञानिक को मलेरिया दवा ईजाद करने के लिए यंग साइंटिस्ट 2021 पुरस्कार दिया जाएगा? Which scientist from Himachal Pradesh will be given the Young Scientist 2021 award for inventing malaria drug? तो देखिए ये दिया जाएगा डॉक्टर मनमोहन शर्मा जी को। सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। इनका संबंध हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले से है और हमीरपुर जिले के उपमंडल भोरंज के अंतर्गत गांव ढो के ये निवासी हैं और इनको दिया जाएगा यंग साइंटिस्ट 2021 पुरस्कार। इसके लिए डॉक्टर मनमोहन शर्मा को एक मेडल और एक लाख रुपए का इनाम मिलेगा। मलेरिया के लिए नई दवा इन्होंने ईजाद की है और इसके लिए भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी I N S A इनको सम्मानित करेगी। अब आपके लिए आज का सवाल, इस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है। क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? When is the world water day celebrated? Option are 22 सितंबर को, 22 नवंबर को, 22 मार्च को, 22 अप्रैल को। तो जल्दी से बताइए इस सवाल का सही जवाब। So friends, thanks for watching. You can also follow us on Facebook and Telegram with this link. Keep watching our video. Thank you very much.